एहम्दबाद के मोटेरा स्थेच सरदार पटेल स्टेडियम जल्दी दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम बन जाएगा इसमें एक लाख दस हजार लोगों के बैठने की ख्षमता है इस स्टेडियम का उद्गाटन अमेरिका के राज़पती डॉनल्ड ट्रम्प के हाथों किया जा सकता है हिट मैन रोहिच शर्मा इस स्टेडियम के विहंगम दरिश को देखकर रुमांचित है उन्होंने ट्वीट कर लिखा आश्चर जनक स्टेडियम के बारे में इतना सुनने के बाद वहाँ खेलने के लिए और इतजार नहीं कर पाऊँगा इस स्टेडियम से बिसी से आएधियक सौरफ गांगुली भी काफी प्रभावित देखे गांगुली ने ट्वीट कर लिखा कि हमदाबाद में इतना बड़ा और शांदार स्टेडियम देखकर खुशी हुई एक खिलाडी कप्तान के तौर पर मैदान में मेरी यादें यहां से जुणी है इडन में हजार लोगों की तात में देखकर में बड़ा हुआ इस स्टेडियम को 24 तारिख को देखने के लिए बेश सब रगूँ टिम इडिया के मुखी कोच रविशास्त्री ने लिखा शांदार लग रहा है हर बारती क्रिकट प्रेमी के लिए संजोने वारा पल विश्विस्तरी सुविदा एक लाग दस जार से अधिक लोगों की ख्षम था दरसल स्टेडियम का पुनर निर्माण किया गया है सबसे पहले ये स्टेडियम 1982 वे बना था इसके लिए गुजराज सरकार ने पचास एकड़ जमीन दी थी 1983 से इस स्टेडियम में अंतराश्टी मैचों का आयोजित किया जाने लगा अब तंग मोटेरा में एक ट्रीटविटी इंटरनेशनल बारा टेस्ट मैच और 24 वंडे मुकाबले आयोजित किये जा चुके है साल 2011 के क्वाटर फाइनल में भारत को मिली आस्ट्रेलिया के खिलाफ एतिहासिक जीत में भी ये मैदान सबसे बड़ा एतिहासिक मैदान बना था क्योंकि इसी मैदान पर भारती टीम ने जीत तर्च की थी लेगिन रोहिच शर्मा का ये कहना कि अब यहाँ पर खेलने के लिए इंतजार नहीं कर सकता हूँ काफी कुछ बया कर रहा है A.N.P. Newsroom की रिपोर्ट